लेकिन काला हो गया, फूहर लगने लगे। फूहर लगने लगेगा तो करिया बर्तन में किसी को खाना नहीं ना देते हैं लोग। खाना वगैरह बढ़िया बर्तन में दिया जाता है। और गाँव में तो मेहमान के लिए अलगे बर्तने रहता है। वो जब निकल गया मतलब कोनो मेहमान आने वाला है। हाँ? चार खंड वाला रहता है। हाँ वही जो भी अलग अलग के अलग अलग किसी के यहाँ फाइबर का रहता है, किसी के यहाँ शीशा का रहता है। स्पेशल वो किसके लिए है? मेहमान सबके लिए। चलिए, अब देखते हैं हम लोग पीतल। क्या देखते हैं? पीतल। पीतल कैसा बनेगा? तांबा और झींग। तांबा और झींग। पीतल को हम क्या कहेंगे? तांबा और झींग। कॉपर और झींग। क्या बनेगा? पीतल। क्या बनेगा? पीतल। तो पीतल का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। मेडल वेडल जो दिया जाता है ना, वो ऐसे जो गाँव में टूर्नामेंट टूर्नामेंट होता है, वर्ल्ड कप नहीं तो पीतल। पीतल का बर्तन वर्तन भी दिया जाता है। शादी ब्याह में पीतल का दिया जाता है। पूजा उजा में भी घैली उली रखा जाता है, पीतल का घैली। गगरा रहता है हाँ। तो कलश तो बताइए, कॉपर और जिंक मिलाएँगे तो? और अगर कॉपर में हम क्या मिला दे, टीन मिला दे। हाँ कांसा। क्या बन जाएगा? कांसा। समझ में आ गया? बताइए, पीतल, सबसे पहले तो तांबा हो गया। तांबा में अगर हम जिंक मिलाएँ तो और टीन मिला दिए तो कांसा। क्या मिला दिए तो? कांसा। समझ में आ गया? और अगर दोनों मिला दिए तो गन मेटल। क्या हो जाएगा? गन मेटल। कंपोजिशन नहीं देखना है, वो मिलता किस किस चीज़ से है वो पूछता है। देखिए, पीतल जो हमारे पास तांबा होता है, तांबा इजीली मिल जाता है। तांबा को हम कॉपर बोलते हैं, क्यूपराइट से, कॉपर पायराइट से, ये सबसे क्या मिल जाता है? तांबा। सल्फाइड होने के बाद झाग अयस्क मिला देते हैं। हमारे पास है तांबा, जिसे हम क्या कहेंगे? कॉपर। कॉपर का कई को पतीली उतीली भी होता है। कॉपर के बर्तन में लोग गिलास में पानी उनी पीते हैं लोग यहाँ पर, कहते हैं कि ये ठीक रहता है यहाँ पर। और जब एज हो जाता है तो आदमी को स्वास्थ्य पे ध्यान देना पड़ता है। अभी तो आदमी, आप लोग यंग एज में है, अभी कोई दिक्कत नहीं होता है। लेकिन इसी समय से ना अगर आप देखिए, जिस दिन आपका एज थर्टी क्रॉस करेगा, याद रखिएगा, अगर आप अपने शरीर को आधा घंटा एक्सरसाइज के लिए नहीं दिए, आपका शरीर 45 के बाद पड़ जाएगा, शुगर होगा या कुछ ना कुछ होगा ही होगा यहाँ पे। तो अभी इधर भले लापरवाही कर दीजिए, जिस दिन अभी आप थर्टी क्रॉस करेंगे तो अभी तो आप में 18 से 25 के बीच वाले हैं लोग, समझ में आ गया? आगे पीछे जो भी होंगे थोड़ा बहुत आगे हो गया, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? हाँ कितना है जगमोहन तुम्हारा? हाँ, तुम्हारा जलाद? हाँ?
इधर में लड़का में कौन सोलह बोला? तुम्हारा कितना है? किस क्लास में हो तुम? पार्ट वन में हो? अभी तो तुम छोटा होगा। इंटर आदमी सोलह सत्रह पे करता है। चलिए, आगे बढ़े। सुनिए ध्यान से, हमारे पास क्या है बाबू? कॉपर। अब आप डिसाइड कर लीजिए, या तो उसे कॉपर बोलिएगा तो तांबा बोलिएगा। एक चीज़ कुछ बोलना पड़ेगा, वरना डिस्टर्ब करेगा वो। कॉपर हाँ? कॉपर को हम क्या कहते हैं? तांबा। तो कॉपर में अगर हम, ध्यान से समझिएगा, कॉपर बड़ी काम का चीज़ है जी, उसमें कुछ कुछ मिलाएँगे, बनते जाएगा यहाँ पे। सीक्वेंस गड़बड़ा दिया यहाँ पे। सुनिएगा ध्यान से, जब हम कॉपर में जिंक मिलाएँगे तो पीतल, कॉपर में जिंक मिला दें, कॉपर में टीन मिला दें, कहाँ से? आ, कॉपर में ही दोनों मिला दे तो गन मेट क्या बन गया? गन मेट कितना सिंपल है याद रखना। और कॉपर में एल्यूमिनियम मिलाएँगे तो रोल गोल्ड, नकली सोना हो जाता है। कहाँ गया जी? ये रोल गोल्ड, झूठा सोना, मूर्खों का सोना नहीं, झूठा सोना। इसमें समझदार आदमी ठगाता है। आयरन पायराइट ना कमज़ोर होता है, दिखने में ही सोना नहीं लगता है, लेकिन बकलोलवा उसको भी सोना समझ जाता है। तो आयरन पायराइट को मूर्खों का सोना कहते हैं और रोल गोल्ड को नकली सोना कहते हैं। रोल गोल्ड समझा गया? रोल गोल्ड के गहने वगैरह होते हैं सब, उसको आदमी पहन लेता है। अरे वैसे ही रहता है यहाँ पे। लड़का सबको गहना पहनना रहता ना, सही बताते हैं ना, सोना से ज़्यादा रोल गोल्ड पहनता। हर पाँच दिन में बदल दो, सोना बार बार नहीं ना बदलाएगा, लेकिन वो ठीक होता है। सोना क्या है ना, भले पुरुष समाज महिलाओं को कितनों कोस दे कि इनको सोना पसंद है, चांदी चांदी पसंद है, पुरुषों की अर्थव्यवस्था जब वो गड़बड़ाती है ना, यही लोग संभालती है लोग। नहीं सर और आप लोग को ना बोलने भी नहीं आता है। नहीं समझा? बोलने आता है? <laughs> वो वाला बोली से तो पूरा दुनिया परेशान है। आराम से मतलब समझदारी से बोलिए ताकि उसको भी समझ में आए कि नहीं नहीं, बोलना गलत है। जैसे हम कैसे बताएँ कि भाई अर्थव्यवस्था तो वही संभालते हैं लोग। और ये सब चीज़ में गड़बड़ भी नहीं है। सोना और ज़मीन हमेशा रिटर्न अच्छा दे के जाता है, लेकिन ज़मीन में क्या है कि अचल संपत्ति है, उसको बेचने में बड़ा टाइम लग जाता है। सोना क्या है, चलता फिरता है, एक घंटा के अंदर कहीं रख के उसे क्या कर सकते हैं, पैसा निकाल सकते हैं आप, गिरवी भी रख सकते हैं और उसकी वैल्यू भी बढ़ते जाती है। हम लोग के समय सोना जो था आठ हज़ार रुपया भरी था, मतलब आठ हज़ार रुपया दस ग्राम का, आज है छप्पन हज़ार के आसपास, साठ हज़ार हो गया। अरे साठ हज़ार हो गया, आठ में आठ मतलब लगभग आठ गुना चला गया। खरीद लिए रहते उस समय हम जी। बहुत महँगा हो गया सोना। चलिए अब आगे समझते हैं। एक चीज़ दिमाग में बैठा लेना लोग, चाहे लड़का लड़की सब लोग हैं, दुनिया का कोई भी चीज़ महँगा और सस्ता डिसाइड करता है आप कहाँ खड़े हैं। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? सोना अगर आज के डेट में भी आठ हज़ार हो जाए ना तो बहुत सारे लोग हैं जो नहीं खरीद पाएँगे। आठ हज़ार भी हो जाए सोना आज के डेट में तो बहुत लोग नहीं खरीद पाएँगे। और चाहे एक लाख भी हो जाए ना तो कुछ लोग जाएँगे खरीद के लेके चले आएँगे। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आप अपने चीज़ को वहाँ ले जाइए आप, ताकि जब माँ बाप को खरीदवाने ले जाए तो प्राइस टैग ना देखना पड़े। माता पिता अगर बोल दिए तो पैक कर दो, समझे? और करप्शन का पैसा नहीं, करप्शन का है नहीं, सैलरी का पैसा। आगे बढ़े, चलिए अब ध्यान से समझते हैं। बहुत सिंपल है बाबू, देखिए हम क्या लेते हैं? कॉपर। क्या लिए हैं बताओ बाबू, क्या लिए हमने? कॉपर। अब इसमें हम लोग जोड़ना चालू करते हैं। क्या चालू करते हैं? कॉपर में जोड़ना। अल्मुनियम जोड़े तो नकली सोना, जिंक जोड़े तो पीतल, टीन जोड़े तो, और जिंक और टीन दोनों जोड़ दिए तो हाँ गन में। देखिए बंदूक बनाने के लिए ज़रूरी क्या होता है? बंदूक हल्का होना चाहिए। क्या होना चाहिए? हल्का होना। दूसरा, उस पर जंग नहीं लगना चाहिए। तीसरा, वो हीट बर्दाश्त कर सके। बंदूक क्या बर्दाश्त कर सके? हीट। बंदूक में दम नहीं होता है, गोली अपने दम पे जाती है। बंदूक की कोई औकात नहीं है। बंदूक का बस इतना है कि गोली को रखने का वो जगह देता है और गोली के पीछे आग लगा देता है। जिस सिद्धांत पे रॉकेट उड़ता है ना, तो रॉकेट उड़ाने के लिए जितना ज़रूरत बोतल का है ना, <laughs> बोतल क्या करता है, वो सीधा रास्ता दे देता है, बाकी तो आग आप खुद मारते हैं। तो बंदूक भी का भी बस यही काम है कि रास्ता दे देता है सीधा, बाकी जब हम लोग इसे ट्रिगर दबाते हैं ना तो बस वो पीछे जाके चिंगारी पैदा कर देता है। बाकी बंदूक की गोली अपने दम पे जाती है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? जैसे नक्सली वगैरह है सब ना, ये जहां बंदूक की गोली खरीदते होंगे सब ना, तो भारत सरकार को भी ना उन लोगों को कहना चाहिए कि जहां गोली बिकता है ना, गोलियां को पानी में खौला के दे दे लोग। जब बंदूक की गोली को पानी में खोला देते हैं ना, आधा घंटा खोला देकर ठंडा कर दीजिएगा तो उसके अंदर का बारूद मेहरा जाएगा। अब चिंगारी मारिएगा तो उसी में रह जाएगा। बंदूक के पास कोई दम नहीं होता है, कोई दम नहीं। जितना लंबा गोली उतने दूर तक जाएगा। यहाँ पर बस बंदूक में क्या होता है, आग लगता है। इसलिए हमें बंदूक ऐसा बनाना होता है जो हल्का हो, जंग ना लगे और कितनी भी गर्मी बर्दाश्त कर लेंगे। सस्तावा बंदूक बना देंगे, चार गोली के बाद मुंह उसका फट जाएगा। इसे समझ आ गया कि नहीं आ गया? हाथे में भड़क जाएगा यहाँ पे, हाथ जल जाएगा यहाँ पे।
आगे बढ़े तो सिंपल नहीं है जी, कॉपर का तो हम लोग अच्छा खासा निपटा दिए। बताइए, कॉपर में एल्युमिनियम मिलाए तो हाँ नकली सोना, जिसे हम क्या कहेंगे? रोल गोल्ड। क्या कहेंगे? रोल गोल्ड। क्या कहेंगे बाबू? रोल गोल्ड कहते हैं यहाँ पे, रोल गोल्ड यहाँ पे। आगे बढ़े, लड़का लोगों को, आप लोग को ना आयरन पायराइट में अंतर समझ में आएगा, ना रोल गोल्ड में अंतर समझ में आएगा, ना ओरिजिनल सोना में अंतर समझ में आएगा। आपको नहीं आएगा, आप दिमाग मत लगाइएगा लोग। समझ में आ गया कि नहीं? आप लोग को तो आइडिया रहता है। समझ में आ गया कि नहीं? आइडिया रहता है सबको, लड़का सबको। किसी को दिक्कत? किसी भी चीज़ में आइडिया रहेगा, जब आप इंटरेस्ट लीजिएगा तब ना। लड़का को इंटरेस्ट नहीं, ये हम नहीं पहनेंगे, भूलवा देंगे कहीं। लड़का सब अगर पहने सब गाना होना ना, कहीं भूलवा के चला आएगा और घरे आके बोली सुनेगा सब। याद हो गया? हम लोग कितना देख लिए भाई? हाँ, एक दो तीन चार देख लिए। हाँ चलिए, अब हम जर्मन सिल्वर देखते हैं, कुजनी। जर्मन सिल्वर का शॉर्टकट, जर्मन सिल्वर में सिल्वर होता है, और रोल गोल्ड में गोल्ड होता है। रोल गोल्ड में गोल्ड नहीं, जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं, आप क्रे फ़िश में फ़िश नहीं, दरियाई घोड़ा घोड़ा नहीं, महिला जयवर्धने महिला नहीं। नहीं समझ आया? जिसमें जिस नाम को हाईलाइट किया वो नहीं होता। आगे बढ़े, वैज्ञानिक वैज्ञानिक नहीं। <laughs> वैज्ञानिक वैज्ञानिक है नहीं, लेकिन ये विनोद है, लेकिन विनोद विनोद है। हाँ? विनोद से पूछे विनोद कितना साल को, तो कह रहे इक्कीस, इक्कीस बचल है तुम्हारे में। आगे बढ़ जाते हैं, किसी को कोई दिक्कत? याद रहेगा? देखिए कुछ टॉपिक होते हैं ना जो पूछता ही पूछता है आपको, या तो अयस्क से पूछेगा या तो मिश्र धातु से पूछेगा। अयस्क और मिश्र धातु दोनों याद रखना ही रखना है आप लोग को, कोई चांस ही नहीं इसमें, इसी में से एगो पूछना ही पूछना है उसको। जैसे अब आपको अयस्क याद करा दिए, उसी तरह आपको और ये भी तो याद ही करा दिए, अब एक बात नहीं याद है तो हम क्या करें। एक मेन आप क्या लिए हैं, कॉपर। हाँ कॉपर, ये देख रहे हैं कॉपर में भी कुजनी, इसका तो शॉर्टकट याद है। जर्मन सिल्वर का कुजनी, कॉपर अल्युमिनियम जोड़े तो हाँ रोल, कॉपर और जिंक, कॉपर और टीन कासा।
कॉपर में दोनों। गन मेटल कौन मेटल? गन मेटल गन मेटल गलता है जल्दी। जंग लगता है उसमें। नहीं, लेकिन उसको प्रॉपर उसमें ऑयल डाल के साफ़ किया जाता है। बंदूक आप कभी चलाइएगा ना तो जो बड़े वाले बंदूक होते हैं जिनमें बट होता है, ये वाला पीछे का हिस्सा ये, बंदूक वाला ये ये अंदर से खोखला होता है ये। समझ में क्या? आई अटैची है बंदूक का। इसके पीछे एक हुक होता है, उसको खोलिएगा ना तो इसमें चिरकुट होता है वो। ऑयल रख, ऑयल होता है और एक रस्सी होता है इसमें खींच के, साफ़ करने के लिए यहाँ पर। यहाँ बैरल साफ़ करने के लिए दिया जाता है। और तो गर्म पानी वगैरह डाल के उसको साफ़ करते रहता है। जाम हो गया बंदूक ना तो युद्ध में कुछ नहीं कर पाएँगे। मतलब प्राचीन काल में अगर हाथ से तलवार छूट गया और आधुनिक काल में अगर बंदूक जाम हो गया तो क्या बंदूकवा छूटता नहीं ना। बंदूक छूटी हो जाएगा तो जा नहीं सकता है। बंदूक में जब लड़ाई में ना ये होता है ना तो यहाँ एक तो बेल्ट होता है और उस बेल्ट को ना बेल्ट से आपको बाँध दिया जाता है। अगर भाई दियो छुट्टी हो गया ना तो खोज ले करने गया हो हमारा हो। नहीं समझे? तो इसमें पूरा सामान रखा होता है इसका। आगे बढ़े। कुजनी किसका है? जर्मन सिल्वर। ये याद हो गया? किसी को दिक्कत? टाइपिंग मेटल। कौन देखते हैं? टाइपिंग मेटल। टाइपिंग मेटल की खासियत क्या होनी चाहिए? अब तो टाइपिंग का जमाना ही चला गया। नहीं तो पहले टाइपराइटर लेके चलते थे, अब तो कंप्यूटर आ गया है। इतना सस्ता कंप्यूटर हो गया आजकल तो कि सबके हाथ में आ गया। नहीं तो पहले टाइपिंग किया जाता था। तो टाइपिंग में ना डायरेक्ट पेपर लगाया जाता है ए फोर साइज़ का, और ठक ठक जाके उसमें ना टाइप करता था वो। अब सोचिए अगर लोहा का मार दिए ना तो जाके पेपर में फाड़ देगा। ले, क। नहीं समझ? Semi colon L K J H A S D H F. नहीं समझा? इस, नहीं सिखाता है लोग ऐसे ऐसे करो। हाँ? पहले टाइपिंग ना स्कूल जाके वहाँ सीखा जाता था। आजकल का लड़का व्हाट्सएप पे सीख के आता है। नहीं समझा? खट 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 मारता है वहाँ पे। दुई उंगली से यहाँ पे। आगे बढ़े। टाइपिंग मेटल में क्या होगा? सीसा। उसको कमज़ोर करेगा। और एस बी एंटीमनी और टीन। तो P B S B S N P B S B S N याद रहेगा? सीसा S B S N P B S B S N क्या हो गया ये? टाइपिंग। उसी को क्या कहते हैं? मुद्रण। टाइपिंग को ही क्या कहेंगे? मुद्रण। इसका मुख्य उद्देश्य होता है कि कमज़ोर रखना है। उसको क्या करना है? कमज़ोर रखना, ताकि पेपर को ना फाड़ सके। पेपर को फाड़ नहीं सके। समझा क्या कि नहीं क्या? तो P B S B S N P B S B S N P B S B S N B common ले लिया जाए।
S com PB S B S N क्या हो जाएगा? टाइपिंग। क्या हो गया? टाइपिंग। सीसा और टीन मिला देंगे तो टाका। शोल्डर, सीसा और टीन मिला देंगे तो शोल्डर। शोल्डर, सीसा और टीन मिलाएँगे तो शोल्डर। शोल्डर ना एक ऐसा धातु होता है जो गल जाता है। क्या हो जाता है? गल जाता है और दूसरे धातु को चिपका देता है। जैसे लोहा की वेल्डिंग मारनी है तो वेल्डिंग मारिएगा तो खाली जगह या भरने के लिए कुछ चाहिए कि नहीं चाहिए? तो इसमें क्या मार देते हैं? टाका। टाका रख के और एगो हीट हो, आयरन हो, हीटर होता है, उसको मारेंगे तो हीट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हीट। एगो बिजली से ले लेंगे वो हीट देगा। हीट देने से क्या करेंगे? तो गर्म करके उसमें पिघला के भरेंगे कि नहीं भरेंगे? उसको आयरन रॉड, सोल्डर रॉड बोलते हैं। उसको क्या कहते हैं? सोल्डर रॉड। सोल्डर रॉड, उसके बाहर बारूद होता है, समझा क्या? बाहर में क्या लगा देगा? बारूद। और जैसे हीट देंगे उसमें आग लगेगा और पिघला देगा, अब बारूद जल के खत्म हो जाएगा, अब पिघल के वो क्या हो जाएगा? अंदर चला जाएगा और दो मेटल को आपस में जोड़ देगा। दो मेटल को क्या कर देगा? जोड़ देता है वहां पे। तो उसी को क्या कहते हैं? टाका या फिर रांगा या फिर सोल्डर। टाका, रांगा या सोल्डर। सीसा और टीन, सीसा और tin. S B S N tin, S B P B S B S N typing, P B S B S N typing. सीसा और टीन टाका, सीसा टीन कुजनी, जर्मन सिल्वर, कुजनी जर्मन सिल्वर। स्टील तो याद है, स्टील क्या होता है? लोहा और कॉपर, लोहा और कार्बन, लोहा और कार्बन, याद रहेगा? हम पूछे तो बताएंगे। चलिए हम पूछते हैं। रेडी? बताइए क्या ये? कहां सा? पीतल। हाँ, German silver, German silver. Gun metal, क्या हो गया? Gun metal, gun metal. Typing, क्या हो गया ये? Typing, typing. Solder, solder या टाका, सोल्डर या टाका। जब भी देखिएगा ना कहीं वेल्डिंग होगा ना तो वहां एक्स्ट्रा धातु दिखाई देगा, वो यही लगा दिया जाता है यहाँ पे।
हाँ? स्टील। स्टील की कठोरता कौन बढ़ाता है? कौन बढ़ाएगा? कार्बन। अब ध्यान से समझते हैं इधर। रेडी? देखिए, स्टील में सबसे फ़ेमस है स्टेनलेस स्टील। स्टेनलेस स्टील, इसका ट्रिक याद रखेंगे। फेरस, क्रोमियम, निकल और सबसे ज़रूरी कार्बन। बिना कार्बन स्टील कैसे? बिना लोहा और कार्बन के तो स्टील हो ही नहीं सकता। ये तो ज़रूरी है। और ये दोनों चमक देने के लिए। निकल चमक, क्रोमियम मजबूती। निकल चमक, क्रोमियम मजबूती। तो स्टेनलेस स्टील की मजबूती। अब आप कहिएगा स्टील को मज़बूत करने के लिए कार्बन बढ़ाया जाता है तो करिया हो जाएगा। तो थाली वगैरह क्या हो जाएगा? करिया ना हो जाए। तो स्टेनलेस स्टील की मजबूती। और चमक चमक, निकल। और ये दोनों तो मुख्य अवयव है ही है। तो इसका ट्रिक क्या हो गया? फेकरनिक। और जर्मन सिल्वर का कुजनी। जर्मन सिल्वर एकदम सिंपल तरीका बताएँ, इसको लिख के प्रैक्टिस कीजिएगा, इजी हो जाएगा। कॉपर की मदद से कितना बना लिए हम लोग? कट हो। ये गिनती गड़बड़ हो गया जी। पाँच को बना दिए ना। हो गया? चलिए अब आगे बढ़े। आप सब लोग को याद हो गया? मिश्र धातु दो अलग अलग धातुओं को मिलाकर विसमांग या समांग। तो क्या ये खड़े गलेगा या इसे पिघला के मिलाना होगा? प्रारंभिक पदार्थ से मैच करेंगे या भिन्न रहेंगे? कंप्लीटली भिन्न रहेंगे। कंप्लीटली भिन्न रहे। रेडी? सोल्डर या टाका? आयरन? आयरन देखिएगा वेल्डिंग वगैरह करने में ही आएगा आपका, यूज़ होता है यहाँ पे। वेल्डिंग कई टाइप की होते हैं सब। वो ट्रेड वगैरह पढ़िएगा लोग तो वेल्डिंग का आएगा। जनवरी रेलवे फॉर्म आ रहा है, जो लोग रेलवे वाले हैं रेडी रहेंगे। हाँ? एएलपी के लिए तो आईटीआई एकदम मस्ट है। अब आप ही बताओ, उतना बड़ा इंजन दे दियो किसी ड्राइवर को, और आईटीआई नहीं किया रहेगा, बिगड़ जाएगा तो क्या करेगा? बीचवा में आईटीआई वाले को ऐसे नहीं आता, वो अलग बात है, ट्रेनिंग देगा ना। हाँ वो आईटीआई वाले में कौन जाता है पढ़ने? आ गया होगा। किसी को दिक्कत है तो बताइए, आगे बढ़े।
आगे बढ़िए। किसी को दिक्कत? इस्पात। क्या चीज़? इस्पात। हिंदी में इसे उर्दू, हिंदी में इस्पात, अंग्रेज़ी में स्टील, उर्दू में फौलाद। औलाद नहीं, फौलाद फौलाद। तो स्टील तो बनता है भैया, पढ़ा दिए हम आपको। देखिए ध्यान से समझिए, स्टील की मजबूती कार्बन से होती है, लेकिन स्टेनलेस स्टील की मजबूती क्रोमियम से होती है। स्टेनलेस स्टील का ट्रिक फेकर्निक होता है, F E C R N I C, फेकर्निक। Steel का यूज़ बहुत ज़्यादा होता है, हाई कार्बन स्टील सबसे मज़बूत होता है, बहुत ज़्यादा लोड रोक लेता है हाई कार्बन स्टील। ट्रेन की पटरी किसकी होती है? High carbon steel. और कुछ ऐसे स्टील होते हैं जिसमें घिसता ही नहीं है वो, कितनों रगड़िएगा ना घिसेगा नहीं, उसको हाई स्पीड स्टील कहते हैं। कितनों रगड़िएगा ना घिसता नहीं है। तो जेसीबी का जो अगवा वाला दांतवा होता है ना, जिसे बकोट लेता है कुछ हो, घर दुआर के करो बकोट लेता है इसे, नहीं देखेंगे घर दुआर यहाँ पे, चाहे वो ठुक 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 करके जमीन खोद देता है यहाँ पे, तो उसका जो ठोड़ बनाया जाता है वो हाई स्पीड स्टील, और ट्रेन की पटरी हाई कार्बन स्टील। दोनों में अंतर समझ में आ गया? हाई स्पीड स्टील और एक होता है high carbon steel. Any problem? आगे बढ़े, नहीं समझ में आया? जेसीबी का दांत हाई स्पीड स्टील और रेल की पटरी हाई हाई कार्बन स्टील। किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? किसी को कोई दिक्कत नहीं है? देखो ये आई कौन है? बकलोलवा, बकलोलिया ये अंजनी सिंह, आप मुसलमान हैं? अच्छा तुम बताओ बकलोलिया, खान जैन धर्म के लोग लिखते हैं? हाँ, आगे बढ़े। यही सब पूछता है तो हम यमराज के रिश्तेदार हैं। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। जब हम आपसे नहीं पूछते हैं आप किस जाति धर्म के हैं, नहीं समझे? <laughs> मारिए सर इसको। नहीं, मारने की ज़रूरत नहीं है बाबू, वो ऑफलाइन में रहता तो हिम्मत नहीं करता उनको पूछने का। पहले लड़के पूछ देता सब। <laughs> जाति, धर्म, ये सब चीज़। देखिए, आप अभी समाज को नहीं देखे हैं। जिस दिन समाज का असली चेहरा देख लेंगे ना, आपको इस समाज में दो ही धर्म मिलेगा, एक अमीर, एक गरीब। रियलिटी में यही दो धर्म आपको देखने को मिलेगा। अमीर के लिए पूरी दुनिया खड़ी हो जाएगी, गरीब के लिए कोई नहीं। एक गरीब का जीवन बहुत टफ हो जाता है। एक गरीब इंसान 10-15 साल अचार रोटी खा के बिता लेता है कि बेटी के बारातियों को मटर पनीर खिला सके। नौटंकी हो जाता है। अच्छा ए, एक और टाइप के ना एक गरीबी देखने को मिलता है ना उससे बड़ी चिढ़ होती है। अनडिसिप्लिन। देखिए गरीबी के लिए तो पैसा कमाना पड़ता है तो हम अमीर होंगे। डिसिप्लिन के लिए क्या जाता है? तो कुछ कुछ उजड़ होते हैं सब ना देख के गुस्सा लगता है। अपने दस रुपया का चाट खरीदेगा ना तो पत्तल चाट के खाएगा। अब बारात में आधा खाना छोड़ के उठ जाएगा। उसको मन करता है ना पकड़ के लाए हम यहाँ पर देखे। आप डस्टबिनों में जो बचल है दोनों खिया दे। अरे जितना ज़रूरत है उतने लो। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। स्टील समझा दिया ना? स्टील में प्रत्यास्थता होती है कि नहीं? बहुत ज़्यादा स्टील के अंदर क्या होती है? प्रत्यास्थता होती है। उसको झुकाइएगा तो फिर वापस आ जाता है। बैंड नहीं होता है स्टील। समझ में आ गया कि नहीं? कार्बन मिलाने पे स्टील क्या हो जाता है? रेल की पटरी किसकी बनी होती है? High carbon steel. रेल गा, गाड़ियों का गियर और इंजन एलॉय स्टील। इंजन किसका होता है? एलॉय स्टील। एलॉय स्टील बड़ी भारी होता है। तो गाड़ी का इंजन उठा के देखिए ना, बहुत भारी होता है। वहाँ रखा होगा ना, बहुत एक्सेस भारी होता है। और उस पर आप दिन रात उसको आग में डाल दीजिए, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एलॉय स्टील को उठाइए, चूल्हा में डाल दीजिएगा अपने। हमको निकल यहाँ से। एलॉय स्टील की खासियत होती है, गर्मी और मजबूती दोनों रोक लेता है। और उसकी खासियत है, थोड़ा भी बढ़ता नहीं है। वरना इंजन के आगे जितना देर आपकी गाड़ी चलती है ना, उतना देर इंजन में आग लगा होता है। ये धुआँ जो निकल रहा है, आपको कौन चीज़ लग रहा है? धुआँ कैसे निकलता है? बिना आग लगले। जितना देर तक गाड़ी चल रही होती है, उतना देर तक उसमें धुआँ निकल रहा होता है और पिस्टन ऊपर नीचे कर रहा होता है। पिस्टन और सिलेंडर में थोड़ा भी गैप नहीं होता, बाल बराबर बस गैप होता है। हल्का सा भी अगर वो फैल गया या पचक गया, काम नहीं करेगा यहाँ पे। तो एलॉय स्टील की खासियत होती है ना, लोड खींच लेगा और कितनों गर्मी कर दीजिए उसको, उसकी अपनी एक क्षमता होती है। अभी ना कि सोना इसे ले गला दे भट्टी में तो गलिए जाएगा यहाँ पे। बट इंजन जितनी गर्मी देता है ना 600 डिग्री 400 डिग्री सेल्सियस, ये सबको तो आराम से उझेल लेता है, कहता है कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा हमको। समझ में आएगी नहीं क्या आपको? तो इंजन गियर किसका बना होता है? बर्तन, चूल्हा चौकी सब स्टेनलेस स्टील। स्टेनलेस स्टील में कार्बन तो रहेगा ही रहेगा, फेकर्निक होता है। स्टेनलेस स्टील की कठोरता कौन बढ़ाता है? क्रोमियम। स्टील को बनाने के लिए, अल्युमिनियम के लिए हुप विधि, स्टील के लिए हम लोग बेसेमर विधि। स्टील के लिए बेसेमर प्रेशर, स्टील के लिए बेसेमर। अब एनिलिंग क्या होता है? स्टील को ठंडा करने के लिए एनिलिंग इस्पात जब बनाया जाता है तो उसका तापमान क्या होता है? बहुत ऊंच होता है। उसे कैसे ठंडा किया जाता है? धीरे धीरे। क्या होता है? धीरे धीरे। उस क्रिया को क्या कहा जाता है? एनिलिंग। आगे बढ़े, आपको मिस धातु वगैरह पढ़ा दिए। अब ऑक्सीडेशन और क्या पढ़ाना है? रिडक्शन। ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। सब लोग रेडी हैं? ब्रेक चाहिए? दस मिनट का दे दें? हाँ तो दस मिनट का दे देते हैं। सुनिए, हाँ ब्रेक देना है कि नहीं? हम वापस आते हैं लोग सवा छह में, ठीक है? आप लोग में किसी को घर और नहीं जाना है, हाथ पर भांज लीजिए लोग किसी को। टेन मिनट का गैप, फिर क्लास कितने बजे? साढ़े आठ में फिर गर्ल्स को छुट्टी दे देंगे और फिर छोड़ेंगे हम कितने बजे? साढ़े नौ में। आने वाला होगा। खुश रहे हो जाए।